जय श्री राम सभी को। अभी ना मैं बात करने वाला हूँ कुछ ना एक ऐसी न्यूज़ के बारे में जो सनी पाजी ने अपने भाई के बारे में बोला है। तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, press the all bell icon पे क्लिक कर लेना। आपकी जो भी पर्सनल ओपिनियन है कमेंट बॉक्स ऑब्वियसली आप ही के लिए खुला है, तो कमेंट करके पर्सनली मेरे को भी बता सकते हो जो भी आप मतलब सोचते हो। आप सभी को पता है एक ना मूवी आने वाली है राजवीर देओल की, बस उसी के प्रमोशन के लिए ना ये लोग इधर उधर जा रहे थे। अभी एक ना इंटरव्यू हो रहा था, वहाँ पर राजवीर प्लस में अपने सनी पाजी बैठे हुए थे। तो जो मीडिया रिपोर्टर्स होते हैं उन्होंने ना राजवीर से बोला कि क्या आपने एनिमल का टीजर देखा? तो उन्होंने हाँ में सिर हिलाया। उन्होंने बोला हाँ मैंने टीजर देखा। उन्होंने बोला कि आपको टीजर कैसा लगा? उन्होंने कुछ ज़्यादा नहीं बोला इसके बारे में, लेकिन सनी पाजी ने बोला कि हाँ, रिपोर्टर ने ये बोला था कि आपको बॉबी देओल का जो काम है वो कैसा लगा, उसके बारे में बताइए, टीजर कैसा लगा। उन्होंने बोला टीजर काफ़ी अच्छा है। अगर यहाँ पर बॉबी के लुक की बात करें तो ये सब ना सनी पाजी ने बोला था, मैं बताना भूल गया। तो सनी पाजी ने बोला कि जो टीजर है वो काफ़ी अच्छा है। अगर मैं यहाँ पर बॉबी के लुक की बात करूँ वो ना काफ़ी ज़्यादा एक है, एक पता ही नहीं लग रहा है कि ये विलन टाइप में हो सकता है। अगर मैं यहाँ पर बात करूँ, अगर मूवी आप देखने के बाद मेरे को जो लग रहा है पक्का बॉबी देओल ने ना विलन बन के ना ऐसा काम किया है कि बड़े-बड़े हीरो ना उसके सामने आने से डरेंगे और उसके सामने ना पानी भरेंगे। ये सब बात ना सनी देओल सर ने ना कही अपने बॉबी देओल के लिए, जो कि उनसे छोटे बड़े मतलब उनके छोटे भाई हैं। अगर मैं बात करूं यहाँ पर दोनों की मूवियों के बारे में तो गदर 2 अभी भी रिलीज हुई थी, उसके बाद में बहुत सारी मूवियों को लेकर ना चर्चा चल रही है, कुछ रूमर्स भी निकल निकल के आ रहे हैं, लेकिन फाइनली होने क्या वाला है वो पक्का तभी होगा जब कुछ पोस्टर या टीजर वगैरह आएगा, तभी उसके ऊपर बात करेंगे। अभी ना बहुत सारी जो अपडेट है वो सन्नी पाजी की मूवी के बारे में ना आ चुकी है। अगर यहाँ पर मैं बॉबी देओल सर की बात करूँ तो भाई साहब अभी इसमें दिखने वाले हैं, उसके साथ साथ उनके साथ पास ना और भी प्रोजेक्ट्स हैं। अभी ना अगर दोनों के बारे में बात करूं, मतलब एक मूवी जो दोनों आ रही है उसके बारे में अगर बात करूं, ट्रेलर तो काफ़ी अच्छा था। उसके बाद में अगर देखा जाए मूवी क्या इम्पैक्ट डालती है, हालांकि मेरे हिसाब से करण देओल के साथ ना काम करना चाहिए था और पता नहीं इन्होंने राजवीर को क्यों लिया, मेरे समझ से बाहर है। करण का काम मेरे को उस टाइम पे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा था। तो आप क्या कहते हो इस बारे में, पर्सनली मेरे को आप कमेंट करके बता सकते हो। तो आज के लिए अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं बहुत जल्द एक नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तो तब तक के लिए बाय।